तुम्ही बगाता हद जनमत मराठी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता आदिवासी भाईयों और बहनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार आज बगवान बिर्शा मुंडा जी की जयन्ती है और आपने मुझे भाशन देने का मौका दिया ऐसे दिन पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया इसके लिए मैं आप सब का बहुत अभारी हूं और दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं ये कोई मामूली दिन नहीं है बिर्शा मुंडा जी अंग्रेजों से लड़े और चौबिस साल की आईउ में अंग्रेजों ने उनकी हत्या की जो भी उन्होंने करना था वो उन्होंने चौबिस साल में कर डाला लोग लंबी जिन्दगी जीते हैं साट, सतर, असी साल जीते हैं तब भी जो इन्होंने चौबिस साल में कर डाला वो नहीं कर पाते हैं आज भगवान बिर्शा मुंडा जी की सोच पर आक्रमन हो रहा है स्टेज से आपने भाशन सुने एक तरफ से नहीं हो रहा है चारों तरफ से उनकी सोच पर उनकी यादगाश पर RSS और BJP आक्रमन कर रहे हैं दो तिन उधारन आपको देना चाहता हूं जब मैंने भाशन शुरू किया मैंने आपको आदिवासी भाई बेहन कहा कहा नहीं कहा कहा ना आदिवासी का मतलब क्या है आप में से कोई बता सकता है बताओ नहीं आदिवासी का मतलब क्या होता है जो जो सबसे पहले था सही बात है जो हिंदुस्तान में सबसे पहले था इसका मतलब है कि हिंदुस्तान का जो ओरिजिनल ओनर है बात समझाए ओरिजिनल मालिक जो है वो आदिवासी है इस शब्त का ये मतलब है इसका मतलब अगर ये जमीन आपकी थी मैं सिर्फ महराश्टा की बात नहीं कर रहा हूँ जिसको हम भारत माता कहते हैं ये पूरा का पूरा देश इस देश में सबसे पहले आप आये थे मतलब सबसे पहले आपका हक बनता है अब देखिए ये क्या चलाकी कर रहे हैं ये कहते हैं आप आदिवासी नहीं हो आप सबसे पहले नहीं थे नाम बदला है मगर ये मामूली चीज नहीं है ये बहुत गहरी चीज किये है उन्होंने और भगवान बिर्सा मुंडा जिस चीज के लिए लड़े उसी चीज पर वो आक्रमन कर रहे हैं भगवान बिर्सा मुंडा जी ने कहा हैं ये हमारी जमीन हैं हम ओरिजिनल मालिक हैं इसलिए 24 साल के आयूपे वो शहीद हुए अब बीजेपी के लोग कहतें नहीं वहिया आप आदिवासी नहीं हो आप वनवासी हो आप गाओं में नहीं रह सकते आप शहरों में नहीं रह सकते आप कॉलेज उनिवर्सिटी में नहीं जा सकते आप हवाई जाज में नहीं उड़ सकते आपको तो बस जंगल में रहना है अभी ठेहरिए तालिमत बजाईए अब देखिए अगर आप हिंदुस्तान हजार साल पहले आते तीन हजार साल पहले आते तो पूरा हिंदुस्तान जंगल था पचास साल पहले आप हिंदुस्तान को देखते काफी जंगल थे और आज आप हिंदुस्तान को देखते हो जंगल कम होता जा रहा है और आज से बीस तीस चालिस साल बाद जंगल आपको दिखेगा ही नहीं गायब हो जाएगा तो आप से यह कह रहे हैं कि आपको कोई हक नी मिलना चाहिए जब जंगल गायब हो जाएगा तो वन वासी का कोई हक नी बचेगा ये हैं इनका मतलब ये आपसे कह रहे हैं कि ये जमीन आपकी नहीं है और आपकी कभी नहीं रही और कभी नहीं होगी आप तो जंगल के हो हम कह रहे हैं कि आप ओरिजिनल मालिक हो ये पूरा देश आपका था और आपसे ये देश लिया गया तो अगर आपसे ये देश लिया गया तो आपको कुछ देना भी है क्या देना है आपके हक देने हैं शिक्षा देनी है स्वास देना है और देश का जो धन है उसका भाग आपको देना है सही बोला ना तो पहली वाद यह है फिर आदिवासियों की ललितों की पिछुडों की अल्प स्यंक्रक्यों की कैसे मदद होती है कैसे रक्षा होती हिंदुस्तान में यहां पर यह आएं बताओ सबसे बड़ा आपकी रक्षा कौन सी चीज़ करती है यह देखो सविधान सब जानते हैं सविधान किसने बनाया बाबा साहिब हम बेटकर जीने बदाया कॉंग्रेस पार्टी ने उनके साथ मिलकर बनाया उस समय बीजेपी के नहताओं ने क्या कहा सविधान की कोई जरुवत नहीं है सविधान बेकार चीज़ है और यह हर रोज सविधान पर आक्रमन करते हैं 24 गंटा क्योंकि यह इस बात को मानने को त्यार नहीं है कि इस देश में दलितों को पिछणों को आदिवासियों को गरीबों को हक मिलना चाहिए मानने को त्यार नहीं है तो आपसे शिक्षा चीनेंगे स्वास चीनेंगे जो पब्लिक सेक्टर होता था उसको बंद करेंगे मुझे आप बताओ आपके जो बच्चे हैं प्राइविट स्कूल में पैसा दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते न तो अगर सरकारी स्कूल सब बंद कर दिये जाएं तो आपके बच्चों को क्या होगा पढ़नी पाएंगे अनपढ़ रहेंगे पाइदा किसका बीजेपी का तो तो वो शिक्षा के सिस्टेम पर आक्रमन करते हैं अच्छा जो प्राइवेट हस्पताल होता है किसे को दिल का दौरा पढ़ता है कैंसर हो जाता है सबको होता है आपके लोग उसमें जा सकते क्या नहीं जा सकते तो अगर सरकारी हस्पताल सब बंद कर दिये और पूरा का पूरा प्राइवेट कर दिया तो नुकसान किसका गरीबों का आदिवासियों का दलितों का पिछणों का जहां भी यह राज करते हैं आप देख लीजिए शिक्षा के सिस्टम को प्राइवेट हातों में दे देते हैं हस्पतालों को प्राइविटाइज कर देते हैं अच्छा तीसरा रास्ता जिसको हम पब्लिक सेक्टर कहते हैं पब्लिक सेक्टर में आपके लोग जा सकते हैं सारी की सारी पब्लिक सेक्टर की कमपनिया ये प्राइविटाइज कर रहे हैं अपने ही दो तीन मित्रों को दे रहे हैं, तो रोजगार का रास्ता बंथ, शिक्षा का रास्ता बंथ, बिमार हुए तो हस्पताल बंथ, और फिर आप से कहते हैं, भाईया देखो, हिंदुस्तान की बात मत करो, आप लोग बनवासी हो, बात करनी है तो जंगल की करो, जंगल में हक किस ने दिया, कॉंग्रेस पार्टी ने दिया, फोरेस्ट राइट और पैसा कौन लाए, कॉंग्रेस पार्टी लाए, और बीजेपी क्या कर रही है, आपको कहती है, आप वनवासी हो, और फिर जो आपका हक बनता है, वो भी चिन लेती है, ये सिर्फ आप पर आक्रमन नहीं है, देश पर है, मगर ये जो बिर्सम उंडा जी है, इन पर ये आक्रमन कर रहे है, इनका अपमान हो रहा है, तो सबसे जरूरी बात समवियान की रक्षा, आदिवासियों को शिक्षा, उनके हक, उनकी जमीन, इस से बिना आपका काम नहीं होने वाला है, और ये लड़ाई सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है, और मैं ये भी कह देता हूँ, स्टेट से कह देता हूँ, कॉंग्रेस पार्टी लड़ती है, मगर और मजबूती से लड़नी चाहिए, ये मैं आपसे कहना चाह रहा था, आकरी बाद देखिए, विर्शा मुंडा जी, भगवान विर्शा मुंडा जी, 24 साल की आयू, पे शहीद हो गए, अंग्रेजों ने उन्हें जमीन देने की कोशिश की, धन देने की कोशिश की, उनको खरीदने की कोशिश की, भगवान बिर्सा मुंडा जी ने कहा नहीं मुझे तुम्हारा धन नहीं चाहिए मुझे जमीन नहीं चाहिए मुझे खरीदा नहीं जा सकता मुझे अपने लोगों को हक दिलवाना है मतलब अंग्रेज उस टाइम के सुपर पावर थे दुनिया में सबसे बड़ी शक्ती थी और 24 साल के बिर्सा मुंडा जी ने उनका मुकाबला किया और एक इंच पीछे नहीं हटे और उनकी हत्या कर दी उनको शहीद कर दिया गया यह आपके चिन है यह आपको रास्ता दिखाते हैं अब देखिए BJP के चिन को देखिए RSS के चिन को देखिए सबरकर जी दो-तीन साल उनको एंडमन में बंद कर दिया उन्होंने चिठी लिखनी शुरू कर दी हमें माफ कर दो जो भी हमसे चाते हो ले लो बस मुझे जेल से निकाल दो सबरकर जी में और भगवान बिर्सा मुंडा जी में फरक देखिए 24 साल में ये शहीद हो गए आदिवासियों के लिए सिर्फ आदिवासियों के लिए हिंदुस्तान के लिए अंग्रेजों के खिलाफ खड़े हो गए और दूसरी तरफ सबरकर जी जिनको वीर कहते हैं वीर सबरकर कोई मुझे बता रहा था कि उन्होंने अपने बारे में एक किताब लिखी लोगों को बताया नहीं कि उन्होंने लिखी है एक किताब लिखी दूसरे नाम से लिखी कि सबरकर कितने वीर है और अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों से पेंशन लेते थे अंग्रेजों के लिए काम करते थे कॉंग्रेज के खिलाफ अंग्रेजों के साथ काम करते थे और दो तीन साल पाँच साल में जेल के बाद सच्चे सवरकर जी पूरे देश को दिखे चिठिया लिखी और अंग्रेजों ने कहा आजाओ हिंदुस्तान के खिलाब हमारे साथ काम करो सवरकर जी ने हाज जोड़े कहा हां जी मैं हाजर हूँ जो भी आप मुझसे चाहतों मैं करूँगा यह है आपके भगवान में आपके नेता और उनके नेता में फरक और मैं हर आदिवासी युवा से कहना चाहता हूँ यह देखिए यह आपको रास्ता दिखाते हैं इनका रास्ता आपको कभी नहीं छोड़ना है और दूसरी बात आप वनवासी नहीं हो आप आदिवासी हो और आप उरिजिनल मालिक हो इस देश के बहुत बहुत धन्यवाद जवाबदरी न्याय हक्काच